वजन कम करना आज की डेट में सभी के लिए एक मुश्किल बनती जा रही है और वजन बढ़ने से बहुत सी बिमारियां होती हैं तो वजन घटाने के लिए सुबह उठने के बाद चार घंटे का समय सबसे एहम होता है और इस चार घंटे के दोरान अगर आप सही रूटीन अपना लें तो आपका मेटाबलिज्म तेज हो जाएगा फैट तेजी से बर्न हो जाएगा इस तरह से आप अपना वजन तेजी से कम कर पाएंगे सुबह के समय सही रूटिन अपनाने से आप दिन भर एनरजी से भरे हुए रहेंगे और आपका शरीर भी खुश रहेगा इसलिए आपको हम ये नियम बताने जा रहे हैं सुबह के चार घंटे में ये कारे कर लीजिए आपका वजन आजीवन नियंतरित रहेगा सबसे पहले तो कुनगुने पानी का सेवन कीजिए आप मोटे हूँ या पतले सुबह उठने पर आपको एक ग्लास पानी जरूर पीना चाहिए इससे आपके अंदर की सारी गंदगी यानि की टॉक्सिंस बाहर निकल जाते हैं अगर आप अपना मोटापा कम करना चाहते हैं तो आपको साधे पानी से कुल्ला करके एक ग्लास कुनकुने पानी में एक निम्बू निचोड करके पी लेना चाहिए हर सुबह उठने के बाद अगर आप ऐसा करते हैं तो यह यकीनन आपको वजन कम करने में मदद करेगा सुबह पिया गया एक ग्लास पानी आपके शरीर में निट्रियंट्स के सर्कुलेशन में मदद कर देता है इसके अलावा 30 मिनट का वॉक जी हाँ आज का समय बहुत व्यस्त है लेकिन अगर हर दिन सिर्फ 30 मिनट निकाल कर आप वॉक कर लें फिर रनिंग कर लें तो इसका बहुत फायदा मिलेगा आपको इससे आप डाइबिटीज, हार्ट अटेक, स्ट्रोक और हाई बलड प्रेशर जैसी 100 से जादा छोटी बड़ी बिमारियों से बच सकते हैं इसलिए थोड़ा जल्दी उठें मगर हर दिन कम से कम 30 मिनट एक्सरसाइज के लिए जरूर निकालें इसके अलावा ब्रेकफास्ट पर ध्यान दे एक्सरसाइज के बाद थोड़ी देर रुकें और फिर ब्रेड पोहा सूजी का चीला उपमा फ्रूट्स जैसी चीजें शामिल करना चाहिए आपका नाश्ता प्रोटीन और विटामिन से भरा हुआ होना चाहिए इससे आप दिन भर एनरजी से भरे रहेंगे या ऐसे कहें कि दिन भर में जो सबसे हेल्दी चीजें आप खाते हैं वो सुबह के समय खाएं नास्ते के समय खाएं तो सबसे अच्छा होता है इसके अलावा हिल्दी स्नेक्स का सेवन करें जी हां ये आपके लिए बहुत ज़रूरी है घर या ओफिस में शाम के समय कुछ खाने का मन होता है और इसे खाने के लिए ओली या कुछ और खाने से अ अलावा समय समय पर चलते रहें जिनकी जोब डेश्क वाली होती है उन्हें सिर्फ बैठना होता है और ऐसे में वजन का बढ़ना लाजमी है जिहां बढ़ी जाता है पेट बाहर आने लगता है अगर आपकी जोब आठ घंटे की है तो हर देड़ घंटे पर आपको एक बार उ लिए भी सही रहता है सारी बोड़ी में सर्कूलेशन एक बार ब्लट का सही से हो जाता है जो कि बेहत्ज जरूरी है नहीं तो एक जगह एक पोस्चर में आप बैठे रहते हैं तो इसी थिलता आने लगती है इसी वजह से आपका वजन अनियंतरित होने लग जाता है साथी स साथ लगातार स्क्रीन देखने से आपके आँख भी खराब होने लग जाती है तो इन बातों का ध्यान रखें और स्वस्तर हैं सुबह चार नियम यह अपना लें आपका वजन डेफिनेटली कंट्रोल में रहेगा यह आज की वीडियो रही आप सभी के लिए ऐसी ही नॉलेज कीजिए आपके मन में कोई सिहत संबंधी सवाल हैं तो हमाने वाले दिनों में उन टॉपिक्स पर आप सभी के लिए वीडियो जरूर बनाएंगे फिलहाल आज की इस वीडियो में इतना हैं विदा लेते हैं इस एपिसोड से जुड़ेंगे नए एपिसोड में नई जानका के साथ तब तक आप सभी खुश रहें स्वस्त रहें ये वीडियो आप सभी देख रहे थे अरुवेदिक उप्चार चैनल के माध्यम से मिलते हैं नए एपिसोड में तब तक के लिए धन्यवाद नमस्कार दोस्त